Cause I just wanna go, go, go to the deep end. I just wanna.
आइए आइए किडनी वालों <laughs> आइए। मैं इसलिए बोल रहा है क्योंकि आईफोन 12 सीरीज के बाद iPhone 13 Series लेने के लिए बहुत सारे लोग मेहनत कर रहे हैं, अच्छा अच्छा खा पी रहे। तो आ, आपके लिए एक अच्छी खबर है कि इस बार एप्पल ने एक न्यू पेमेंट सिस्टम भी ऐड किया है, ये आप खुद देख लीजिए। मैं मजाक नहीं कर रहा है, सच बोल रहा है। हाँ, उन्होंने बोला कि मतलब हाँ ले लो, चलो कोई बात नहीं। अभी मैं आपको इन फोन्स के बारे में अच्छा ही भी बोलेगा, बुरा भी बोलेगा, मैं सटक गया है। चार फोन्स आए प्रीवियस जनरेशन जैसा ही, iPhone 13, 13 mini, 13 pro, 13 pro max. शुरुआत करते हैं iPhone 13 और 13 mini से। अगर मैं जब इनके स्पेक्स बोलूंगा तो समझ लेना दोनों के लिए बोल रहा हूं, क्योंकि दोनों में ज्यादा फर्क नहीं है। iPhone 13 mini 5.4 इंच है, iPhone 13 6.1 इंच की डिस्प्ले, बाकी आपको इनमें सब कुछ सेम मिलता है। अच्छा, इस बार डिस्प्ले वही सुपर XDR OLED retina वाली डिस्प्ले, जहां पर ये प्रीवियस जनरेशन से 28% थोड़ी आपको ज्यादा ब्राइट देखने को मिलती है। हाँ, तो डिस्प्ले को उन्होंने थोड़ा इंप्रूव किया है और साथ में नॉच इस बार थोड़ा और छोटा हो गया है। <laughs> मतलब इतने से इतने से इतने से इतने इतना हुआ है, अभी और एक दो साल लगेगा, इतना इतना होते होते गायब करेगा। तो ये एप्पल है, फिर भी थोड़ा सा छोटा सा आपको नॉच इस बार देखने को मिलता है। साथ ही साथ इनमें आपको सबसे पावरफुल चिपसेट देखने को मिलती है, एप्पल की लेटेस्ट A15 bionic chipset. हालांकि ये वही सेम 5 nm पर बेस्ड है जैसे कि A14 था, लेकिन ये थोड़ी और ज्यादा इंप्रूवमेंट्स लाया है, ऐसा उन्होंने यहाँ पर बताया है। आ, वैसे इनमें जो जीपीयू मिलता है आपको वो 4 कोर्स का मिलता है। मैं जीपीयू को एक्स्ट्रा इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि आगे आपको पता चलेगा कि मैं क्यों बोल रहा हूँ। आ, वैसे ये जो चिपसेट है ये 15 बिलियन ट्रांजिस्टर्स है इसमें और 15.8 ट्रिलियन ऑपरेशंस पर सेकंड्स, यानी कि ऑब्वियसली बहुत ही ज्यादा पावरफुल चिपसेट है और ये सारे फोन्स आपको 5G ही देखने को मिलते हैं। उसी के साथ साथ दोस्तों इनकी बिल्ड भी प्रीमियम है, प्रीवियस जनरेशन जैसी फ्लैट एजेस है, एल्यूमिनियम फ्रेम्स वगैरह है, डिस्प्ले पर सिरेमिक शील्ड है, आईपी रेटिंग्स वगैरह है, यानी कि वाटर रेजिस्टेंट वगैरह है। तो ये सब कुछ आपको एकदम स्टडी मिलती है। और उसी के अलावा रैम का कोई अता पता नहीं है <laughs> हमेशा की तरह, और बैटरी का भी कोई अता पता नहीं है। लेकिन उन्होंने बताया हमको कि iPhone 13 जो है वो प्रीवियस जो है आईफोन 12 से ढाई घंटा थोड़ा बेटर आपको बैकअप देगा, और iPhone 13 mini जो है वो आईफोन 12 mini से डेढ़ घंटा आपको बेटर बैटरी देगा। देखो ये लोग कुछ बताते नहीं, हम यहाँ पर कंफ्यूज हो जाते हैं। तो ये ऑन पेपर से जब आए, आएगा तो हम आपको टेस्ट करके बताएंगे। साथ ही साथ कैमरे की बात करेंगे तो आपको 12 12 मेगापिक्सल के डुअल कैमरा मिलता है, वाइड और अल्ट्रा वाइड, जहां पर जो प्राइमरी है वो प्रीवियस जनरेशन से उन्होंने बताया कि थोड़ा सेंसर को इंप्रूव किया है, लो लाइट में बेटर फोटोज देगा, काले को गोरा करेगा, हाँ ऐसा कुछ है। और उसी के अलावा आपको 4K 60 FPS में वीडियो मिलता है और इस बार उन्होंने सिनेमैटिक मोड वगैरह डाल दिया है, तो बढ़िया तरीके से आप सिनेमैटिक वीडियोस यहाँ पर निकाल सकते हैं। और एप्पल की यही खासियत है, आईफोन्स में जो कैमरे होते हैं वो टॉप नॉच होते हैं, इनमें मैं मस्ती नहीं करेगा क्योंकि यहाँ पर वो लोग कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं करते। साथ में वो सेंसर शिफ्ट OIS वगैरह भी आपको देखने को मिलता है, विच इज कंप्लीटली नाइस. और सेल्फी का कोई आता पता नहीं है, वही या तो 7-10 मेगापिक्सल वैसे ही आपको कुछ देखने को मिलेगा, लेकिन सेल्फी भी आपको कमाल की मिलेगी। अब इनकी प्राइस की बात करें तो इनमें आपको तीन स्टोरेज वेरिएंट्स मिलते हैं। वन ट्वेंटी जीबी से स्टार्ट होता है थैंकफुली, फिर टू फिफ्टी सिक्स जीबी है और एकदम हायर वाला फाइव वन टू जीबी है। iPhone 13 mini one twenty GB जो है, मतलब जो बेस वेरिएंट है वो sixty nine thousand nine hundred rupees का है, मतलब सेवेंटी थाउजेंड, सौ रुपए का क्या करेगा, वैसे भी खून पानी हो रहा है। और iPhone 13 जो है वो सेवेंटी नाइन थाउजेंड नाइन हंड्रेड का है, मतलब वही एट्टी थाउजेंड का है, यस। और इनके हायर वाले बहुत हाई चले जाते हैं। खैर iPhone 13 Pro और Pro Max की बात करते हैं। पहली बार फाइनली iPhone 13 Pro series पे आपको प्रो मोशन डिस्प्ले मिल रही है। समझ रहे हैं मैं क्या बोल रहा हूँ? 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट। मेरा पूरा लाइफ निकल गया, ये पसीने में भर गया मैं इधर, मेरी आंखें बूढ़ी हो गई। फाइनली 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट, चलो दिया तो सही। हाँ, और वही same super X D R retina OLED वाली डिस्प्ले प्रीवियस जनरेशन से थोड़ी ज्यादा ब्राइट है, नॉच को यहाँ पर भी थोड़ा सा छोटा कर दिया है, वही यहाँ पर सिलसिला है। iPhone 13 Pro 6.1 इंच है, iPhone 13 Pro Max 6.7 इंच है। यहाँ पर भी डिस्प्ले में आपको थोड़ा फर्क मिलता है। इनमें भी आपको एप्पल A15 bionic chip देखने को मिलती है, लेकिन यहाँ पर इनमें जो जीपीयू है वो आपको पांच कोर्स में मिलता है। वहां पर जैसे कि मैं एक्स्ट्रा आपको बताया था ना चार कोर्स है, वो इसलिए बताया था क्योंकि इनके जो जीपीयू वो थोड़ा सा स्लाइटली उन्होंने बूस्ट किया है। उसी के साथ साथ यहाँ पर भी रैम का कोई अता पता नहीं है, इधर भी ये लावारिस है। और बैटरी यहाँ पर उन्होंने बताया है, हाँ यहाँ पर भी कि iPhone 13 Pro जो है वो iPhone 12 Pro से डेढ़ घंटा आपको थोड़ा बेटर मिलेगा, और iPhone 13 Pro Max जो है वो iPhone 12 Pro Max से ढाई घंटा आपको थोड़ा बेटर मिलेगा। मतलब ऐसा लिख के देके स्टैम्प मार के दे दिया है, वो टेस्ट करना अपने ऊपर है, जब आएगा तो आपको बताएंगे। वैसे इनकी भी जो बिल्ट है वो काफी प्रीमियम है, iPhone 13, 13 mini जैसी आपको मिलती है। और साथ ही साथ इनका जो कैमरा है वो ट्रिपल कैमरा सेटअप है। प्राइमरी दोस्तों वही 12-12 मेगापिक्सल सेंसर है, जहां पर आपको वही प्रीवियस जनरेशन से उन्होंने इंप्रूव कर दिया है सेंसर को, काले को गोरा कर सकते हैं, और साथ में वो फोर के सिक्सटी एफ पी एस पे सिनेमैटिक मोड वगैरह। तो यहाँ पर येस we know कि एप्पल का फोन है और कैमरा आपको एकदम टॉप नॉच यहाँ पर देखने को मिलेगा। उसी के अलावा आपको इस बार उन्होंने एक अल्ट्रा वाइड सेंसर जो दिया है ना, उसमें उन्होंने मैक्रो भी डाल दिया है। अरे एप्पल वो एंड्रॉइड वाले करते दो दो मेगापिक्सल खेलते, तुम मत करो भाई, तुम्हारा लेवल अलग है, मत करो, हाँ मत पड़ो इनके लफड़े में, छोड़ दो। और फिर आपको एक टेलीफोटो वाला भी दिया है, जो जूम वूम करना है तो आप वो कर सकते हैं। ये ट्रिपल कैमरा सेटअप है। यहाँ पर भी सेल्फी का आता पता नहीं, कुछ भी होगा, वैसे वो प्रीवियस जनरेशन जैसी आपको यहाँ पर मिलेगी। इनकी प्राइस की बात करूँ तो इनमें आपको चार स्टोरेज वेरिएंट्स मिलते हैं। वन ट्वेंटी जीबी से यहाँ पर भी स्टार्ट होते हैं, फिर टू फिफ्टी सिक्स से, फिर फाइव वन टू है, और इनमें आपको एक टेराबाइट का भी देखने को मिलता है। इनके प्राइस जो है दोस्तों iPhone 13 Pro one lakh twenty thousand से स्टार्ट होती है, एक मिनट सुनो, और iPhone 13 pro max जो है वो वन लाख थर्टी थाउजेंड से स्टार्ट होता है, और इसको जो वन टीबी वाला या जो फाइव वन टू जीबी जो ऊपर जाता है ना, वो 2 लाख तक पहुंच जाता है। तो इसके लिए आपको क्या करने का, मेरा टिप लो, देखो मैं मजाक नहीं करता, सीरियस बोलता है। अपना किडनी तो रखने का दाव पे, लाइन में खड़े रहने का, आ, अपने फैमिली मेंबर का निकाल लो, बीवी का सबसे पहले निकाल लेना, और पड़ोसी का ले लो, दोस्त का ले लो जो ज़्यादा परेशान करता है, सब कुछ जमा करके सब सब गर्व से खड़े रहने का, गर्व से कि मैं iPhone 13 Pro और Pro Max लेने के लिए आया हूँ, क्योंकि ये बहुत ऊपर चले गए और हमें भी ऊपर ही लेके जा रहे हैं, क्योंकि किडनी बचेगी नहीं। मजाक के अलावा दोस्तों iPhone 13, 13 mini मुझे ठीक लगा, नॉट बैड, हालांकि ज़्यादा कुछ खास ऐसा नहीं है, लेकिन स्टिल ओके, मैं उसको ठीक बोलता हूँ ना, मैं एक्सीलेंट कहूँगा ना मैं बकवास कहूँगा, लेकिन है ठीक है, मैं ऐसा बोलूँगा। और मैं इस बार परचेस करने वाला हूँ, तो आपको इनकी अनबॉक्सिंग जरूर आपको मिलेगी। लेकिन iPhone 13 Pro Pro Max यार कहाँ जाके बैठ गया यार, यार बहुत ज़्यादा हो गया, मतलब one lakh twenty thousand, thirty thousand, मतलब मजाक ही बना के रखा है। ये तो कुछ ज़्यादा ही होगा, थोड़ा प्राइस कम करना चाहिए, क्योंकि यूएस की प्राइस देखोगे तो वहाँ पर बहुत कम है। इंडिया में आते आते पता नहीं इनका रोना चालू हो जाता है, ऐसा हो गया वैसा हो गया ये हो गया, बातें तो बड़ी बड़ी करते हैं, लेकिन प्राइस को एकदम ज़मीन पर, मतलब मैं ज़्यादा इसके बारे में कुछ बोलेगा नहीं, मैं एकदम मैं लाइन में लग रहा है जाके, आप लोग भी लग जाना।